दोस्तों आप मेंसे करीब सभी लोगों ने एक वारतो ट्रेन में सफर जरूर किया होगा लेकिन क्या आपने कभी पाने के अंदर सफर करने के बारे में सोचा है जरा सोच कर देखिये जो ट्रेन पटली पर चलती है अकर वो ट्रेन पाने के अंदर चलने लगे तो उसे देखन और उसमें ट्रेवल करना कितना एकसाइटिंग होगा जी हाँ हम बात करने जा रहे हैं बारत से दुवई चलने वाली अंडरवर्ड ट्रेन के बारे में ये ट्रेन बारत के मुंबई सहर से दुवई के फुजरा सहर तक चलेगी आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि ये ट्रेन कब और कैसे सुरूर होगी इसलिए वीडियो को अंतक जरूर देखेगा और वीडियो सुरूर होने से पहले अगर आप लोग चैनल पर नए आए हैं या अभी तक आपने चैनल को सस्क्राइब नहीं क्या है इस कंपनी के मैनेजिंग डाइरेक्टर और चीफ कंसिस्टेंड अब्दुल्ला अलसही ने कहा है कि ये मुंबई और दोई के बीच रिलेशन को मजबूत बनाएगा साथ ही बिजनिस को भी बढ़ावा मिलेगा दोस्तो पहले हमेशा ऐसा होता था कि जब आप युनाइटेड अरव एमिरेट्स में पहुंच जाते थे तब आपका एडवेंचर शुरू होता था या तब आप मच्ती करना शुरू करते थे लेकिन दोस्तो अभी यातरा शुरू करने से पहले ही शुरू हो जाएगा दोस्तो ये बात तो सभी जानते हैं कि युनाइटेड अरव एमिरेट्स उन देसों में से एक रहा है जो हमेशा सपनों को हकीकत करने में और इन्वेस्ट करने में विश्वास करता है इसमार्ट टरनल्स में इन्वेस्ट करने के बाद युवेई टेकनोलोजी को और आगे ले जा रहा है एक बार बैंचबार्क बनाने की तयारी उनाइटेड अरव एमिरेट्स एक हाई स्पीड मुमबई से दुवई अंडरवाटर ट्रेन बनाने जा रहा है यह अंडरवाटर नेटवर्क दोनों देशों को जोड़ेगा और पैसंजर्स को ट्रांसपोर्ट के साथ साथ ओईल और आधर चीजों को भी ट्रांसपोर्ट करेगा इस तरह सूपर स्पीड अंडरवाटर बुलेट ट्रेन का कॉंसेप्ट एक्जिस्टेशन में आया दोस्तो ये तो हम सब जानते हैं कि एक समय था जब दुवई तक ट्रेवल करना बहुत असान था क्योंकि दुवई में देखने के लिए बहुत कुछ नहीं था लेकिन अब दुवई दुनिया के सबसे बड़े टूरिस्ट प्लेस में से एक है दोस्तो अब के दुवई का सुनेरियो पहले के दुवई से बहुत अलग है अक्षर लोग दुवई में घूमने आते हैं और सोरिंग टूरिस्ट के चलते अब यहां आने वाले टूरिस्ट ही पोकिट भी ज़्यादा खाली होने लगी है और दोस्तो क्या आप जानते हैं इंडिया सफ कॉन्टेंट के टूरिस्ट युई में सबसे ज़्यादा बार जाने वाले टूरिस्ट रहे हैं और यही कारण है कि हाई स्पीड अंडर वाटर रेल का कॉन्सप्ट ना सिर्फ टूरिस्ट के लिए ट्राइव और कोश्ट को कम करेगा बलकि ज़्यादा टूरिस्ट की शहर तक इंफ्लेंस को बढ़ाने के लिए भी तैयार है अब ट्रेन से मुमबई से दुवाई जाना तो संबब है लेकिन दोस्तो समुदर के नीचे के सांस लेने वाले दास्ते भी संबब है ये हाई स्पी ट्रेन मुमबई से शुरू होगी और दोई से सिर्फ एक गंटे की दूरी पर फुजाईरा सहर में खतम होगी मिडिल क्लास के सिटीजन के लिए भी टिकेट की किमते सस्ती होने की संबावना है चलिए दोस्तों अब हम आपको बताते हैं कि ये अंडरवर्टर ट्रेन काम कैसे करेगी और कैसे एक या दो घंटे में दुबहिता पहुँच जाएगी सुरूंग का कॉंसेप्ट एक बैल मोल टेक्नोलोजी पर अधारित है जो फ्लोटिंग ब्रिजिस, इमेरिश टरनल्स, एंड और सोहर इस्ट्रेक्चर पर अपलाई होती है फ्लोटिंग अंडरवर्टर टरनल में टू कर्ब्ड कंक्रेट ट्यूप्स होती हैं जो इनेवरेंसी प्रोसिस के नीचे डूबे रहेंगे इन अंडरवर्टर टरनल को पॉंड स्ट्यून से जोड़कर इस्टिबिलाइस किया जाएगा जो चुप्स को गुजरने के लिए एलाओ करेगा दोस्तो हम आपको बता देते हैं कि वर्टर ट्रेफिक और मोसम से बचने के लिए इन ट्यूप्स को काफी गहरा रखा जाएगा साथ ही सुरंग वर्टर टाइट होगी जिससे सेफटी वर्टर का रिजिस्टेंस होगा और उस पर ये हाइट्रोस्टेटिक फोर्ज का सामना करने में सक्षम होगी सुरंग के अंदर बैक्यूम बनाने में मिनीमल एयर रिजिस्टेंस के करल ट्रेन की ट्रेमेंट वर्टर शिस्पीड होगी गुंबई से दोई के बीच अंडर वाटर रेल के कोंसेट को हकीकत महिलाना एक बहुत बड़ा काम है और दोस्तों ये तो हम सब जानते हैं कि इससे बनाने में बहुत सारा फाइनेंसियल एंड इंटरलेक्शुल कैपिटल लगेगा दोस्तों हैरान करने वाली बात तो ये है कि अरफ सागर के नीचे 1862 क्लोमेटर से जादा की कुल दूरी महस दो गंटे में की जाएगी इस दूरी को कवर करने के लिए ट्रेन की स्पीड लगवग 600 से 1000 क्लोमेटर प्रती गंटे की लिमिट तक तक की जाएगी जो निश्चित रूप से एक प्लैन की स्पीड और इसकी कटिंग फिचर्स के मामले में स्पीड को हरा देगी दोस्तों हमने ये बात तो कर ली कि ये ट्रेन काम कैसे करेगी तो चलिए अब हम आपको वीडियो में आगे बढ़ते हुए अब हम आपको बताते हैं कि इस अंडरवाटर ट्रेन के क्या क्या फिचर्स हैं तो सबसे पहले हम इसके फिचर्स की बात कर लेते हैं हाइ स्पीड मुंबई से दुबई तक चलने वाली ये ट्रेन अंडरवाटर मुंबई से खुजेरा सहर तक चलेगी जो कुल 200 किलोमेटर की दूरी तै करेगी नमबर दो अब अगर दोस्तों हम इसके सेकंड फिचर्स की बात करें और साथी में रूस की यात्रा प्रभावित नहो अपने आप में ही ये सुनिश्चित एक बहुत बड़ी सुनोती होगी नमबर चार चोता फिचर्स है इसका स्टेट ओफ आर्ट डिजाइन इसकी सटिकता के लिए महतपूर है और हाइस्पीड अंडरवाटर डिजाइन को इसके फोटफुल के बाईडी से सराया गया है तो दोस्तों अब तक तो इस वीडियो में हमने आपको बता दिया की कैसे ये अंडरवाटर ट्रेन चलेगी कैसे काम करेगी और इस अंडरवाटर ट्रेन के क्या-क्या फीचर्स हैं तो अब हम आपको ये बताएंगे कि अगर ये अंडरवाटर ट्रेन चली तो कैसा दोनों ही कंट्रीज को यानि इंडिया और यूए को क्या-क्या फायदा हो सकता है इस रेल नेटवर्क का यूज़ करके पैसेंजर्स, टूरिस्ट एंड वरकर्स को गॉल्फ क्रफशन काउंसियल यानि कि जी-सी-सी देशों और भारत के भी इस ट्रांस्पोर्ट किया जा सकता है नमबर दो फुजेरा पोर्ट से भारत में एक पाइपलाइन के मादियम से तेल और गैस पहुचाया जा सकता है नमबर तीन, गुंबई के नोर्थ में नर्वदा नदी में हर साल बालाती है इसलिए नरवादा नदी से बचे पानी को पाइप लाइन के माधियम से UAE में एक्सपोर्ट किया जा सकता है नमबर चार, वोड एंड कॉमडिडियर्स को दोनों देशों के बीच ट्रांसपोर्ट किया जा सकता है नमबर पांच, तैरत हुए फ्लोटिंग पॉन्टोंस के बीच से गुजरने वाले जाजों को फ्लोटिंग बनकर्श, फ्लोटिंग इस्टेशन के माधियम से फ्यूल वरा जा सकता है दोस्तों अब हम आपको बता देते हैं कि यूए के नैशनल एडवाइसर ब्यूरियो लिमिटेड के डाइरेक्टर अब्दुल्ला अलसही ने आबुधावी में आयुजित यूनाइटेड अरव एमिरियर्स इंडिया पॉन कलब में बोलते हुए कि लाइन ना केवल अरव स को ताजा पानी का एक्सपोर्ट कर सकता है तो दोस्तों आज की बीडियो में बस इतना ही दोस्तों अगर बीडियो पसंद आये तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले और साथ ही बेल आइकन की एखंटीगों भी प्रेस करते हैं मिलते हैं अ